एक मकान दी छहत डिगंदे नाल भेठा सोरह परवार दे कई परवारिक मेंबर जक्मी होई ने दरतल कहा जारहा है कि मकान मालक नूँ इस छैति डी रिपेरिंग कर poblsource बारे कई वार कह गया पर मकान मालक आए वार आउदा सी थे क्राया लेके चला जानता थे छात दे वाल बच्चे चार सोरे सी ते अचानक ही उना दे उते शारी चात जो है और डिग जानती है जिसदे कारण चारों बच्चे गंबी रूप नार जक्मी होए ने ता इस दुरान ए तस्वीरा भी सामणे आईया ने जिसे साफ देखा जा सकता है कि कारण दे अंतर जो है चात डिग ग गिया है अला कि परवारिक मेंबरा ने मुताबिक हाथसा जो है इस सवेरे सब्सक्राइब करीब वाप रहा है लगातार हो रही बरसात भी इस हाथसे दी वजा मननी जा रही है पर मकान मालिक ने हुन सवेरे फोन किता गया ता उस दे वलो खाले तक फोन नहीं चुक्या गय जथे की को मकान दी चात डिग गंदे कारण चार बच्चे जखमी होए ने आप दूसी साथ भी ना शेजे वाए गी जी तो पहले ठीक सी कर ने अच्छा जी अधिक सुत्ते पे सीगे थे ने खड़े सी गें अच्छा तो उत्ते कुई पारवग रखे दा सी एंदे नहीं नहीं ते मालक मकान की का रही है ता नूट की आसल देर मालक मकान के चाह रही कि लिए आते थे इसका तो इतना उपर से बिलकु खाली हो चुका देखो उसमें काफी जान का रिस्क था आज भी बच्चे दब गये आपके तो मालक मकान से कभी बोला नहीं कि उपर से चोटा है तो बोलता था कोई दिकत नहीं इसी तरह रहता है उसको बोला नहीं आप य है आप सौरे है खुदा ना खाता रात को सौरे होते हैं तो जाने नुक्सान भी हो सकता था ना कि मालपागा ना फोन करके देखो कि कहन देता लो इन का यह जगा कौन सा एरिया पड़ता है अच्छा तो यह क्या क्या प्रोल्म होई है अच्छा थो चुटे-चुटे बच् कोई निदी में कोई लाक्षाग कोई बर्दान की यह कान किसका आपको नहीं को भी निए वो नहीं नहीं है वो नहीं नहीं है तो उनके बच्चे वेगर कोई भी घर पे होगे कैसे रहते हो कि माले में कानी नहीं अगर इनके स्कोई बड़ी हासा हो जाए तो माले में अभी तक पहुंचा आगा और को नहीं कर रहता हुए तो आप गेनी वहां कोई उसको बूला के लिए दो आप देखने नहीं गए गर पे नहीं क्या बात किया हुए थी तो एक दम पू पांज जाने कोन था चार बच्चे थे तो अच्छ बच्चे कर जादा सब्सक्राइब यह जो जो डिवार गिरी है कहां कि घटना है यह जो अधिया है पाइपुरे महलेर बना लागे हो सुविक तकी में देख देख जड़ा हल तक नहीं आये कि अ